आज विश्व सिजोफ्रेनिया दिवस है और इसी कड़ी में ESIC हॉस्पिटल में मरीजों को जागरूक करने के लिए विशेष वर्कशॉप का आयोजन किया गया और कार्यक्रम में बतौर मुख्य वक्ता अस्पताल के मनोरोग विभाग के अध्यक्ष डॉक्टर अखिलेश जैन रहे और इस दौरान डॉक्टर जैन ने सिजोफ्रेनिया के बारे में जानकारी देते हुए कहा कि अगर किसी व्यक्ति को चुपचाप बैठने की आदत है या अचानक से अजीब गतिविधियां करने लगे तो इसे गंभीरता से लेने की जरूरत है, क्योंकि अधिकतर मामलों में ये सिजोफ्रेनिया के लक्षण हो सकते हैं। उन्होंने कहा कि अधिकांश लोगों को सिजोफ्रेनिया के खतरे की जानकारी नहीं होती है और ऐसे में लोग जादू टोने के झांसे में आ जाते हैं, जिससे बीमारी और ज्यादा बढ़ जाती है। डॉक्टर जैन ने कहा कि समाज में इस बीमारी को लेकर बेहद कम जानकारी है और इसके लिए जागरूकता जरूरी है।